इस वीडियो में मैं आपको लास्ट 90 डेज या फिर 100 डेज का TIMETABLE देने वाला हूँ neet preparation करने के लिए। देखो, जैसा कि अभी neet एग्जाम के लिए बस 3-4 महीने ही बचे हुए हैं, तो इस टाइम पे आपको एक सही time table, strict time table follow करना ज़रूरी है, तभी जो आप नीट क्रैक कर सकते हो, वरना आपका बस टाइम पास ही होगा। तो इसलिए एक सही TIMETABLE follow करना ज़रूरी है, जो कि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप चाहो तो इसके अकॉर्डिंग अपना TIMETABLE follow कर सकते हो, या फिर आप अपने अकॉर्डिंग इससे इंस्पायर्ड होकर TIMETABLE बना सकते हो ताकि उसको आप फॉलो कर सको, लेकिन इसके अकॉर्डिंग ही बनाना। ओके, तो इस वीडियो में मैं morning batch and evening batch दोनों के लिए TIMETABLE बताने वाला हूं, तो मेक श्योर मिस मत करना। तो चलो फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले ही मैं आपको बता दूं कि TIMETABLE को सही तरीके से फॉलो करने के लिए आपको जो है डेली टारगेट बनाना जरूरी है, अदरवाइज आप TIMETABLE को फॉलो ही नहीं कर पाओगे। एक दो दिन फॉलो करोगे फिर छोड़ दोगे। तो इसलिए डेली टारगेट बहुत ज़्यादा जरूरी है। वीकली टारगेट सेट कर लो, तभी जो है आप TIMETABLE को सही तरीके से फॉलो कर पाओगे। ओके, उसी के साथ आप जब भी स्टडी करो 50 मिनट्स स्टडी करना, फिर 5 मिनट्स का जरूर ब्रेक लेना। ब्रेक लोगे तो आपका माइंड थोड़ा शांत होगा, फिर दोबारा से जब स्टडी करोगे तो आपका कंसंट्रेशन पावर बढ़ जाएगा। तो इसलिए 50 मिनट्स स्टडी करने के बाद 5 मिनट्स का ब्रेक जरूर लेना। उसी के साथ ये भी जरूरी है कि आपका स्लीपिंग पैटर्न और खाने पीने का टाइम ये दोनों फिक्स्ड कर लेना, तभी जो आप TIMETABLE को ईजिली फॉलो कर पाओगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। देखो, आप जो है पूरे दिन में 4 से 5 स्टडी सेशन रखोगे, जिसमें आप 1 घंटे का, 1.5 घंटे का ऐसे करके स्टडी सेशन रखना। ये अगर रखोगे तो आपका माइंडसेट बनेगा कि आपको कब क्या स्टडी करना है, कौन सा नहीं करना है। ये स्टडी सेशन अगर करोगे तो एक स्टडी सेशन कंप्लीट कर लिया, सेकंड वाला कंप्लीट करना है कि नहीं, इस तरह से आप खुद को ट्रैक कर पाओगे। अब मैं इसके अकॉर्डिंग TIMETABLE की बात करता हूँ। देखो, आपका स्लीपिंग आवर्स अभी फिक्स कर लो 6 से 6.5 घंटे के बीच में, उससे ज़्यादा आपको नहीं सोना है। उसी के साथ आपका कोचिंग 5-6 घंटे का होता है, वो आपका अलग हो गया। और सेल्फ स्टडी में आप 6 से 8 घंटे का टाइम दोगे ही, जितना हो सके उतना देना है, मिनिमम 6 से 8 घंटा देना जरूरी है, तभी जो है आप सिलेबस को टाइम पे कंप्लीट कर सकते हो। इस वीडियो में मैंने 8 घंटे का TIMETABLE बताया है, तो अगर कम करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। और उसी के अकॉर्डिंग आप एक्स्ट्रा चीज़ों में 3-4 घंटा दोगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ इवनिंग बैच वाले स्टूडेंट के TIMETABLE के बारे में। देखो, ज़्यादातर स्टूडेंट का 2 बजे से TIMETABLE होता है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप अगर 12:30 बजे सोते हो और सुबह 6:30 बजे उठते हो, 6 घंटे का स्लीपिंग टाइम होगा। फिक्स रखना स्लीपिंग टाइम, बाकी आप लेट सोते हो या जल्दी सोते हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो 6:30 बजे अगर उठोगे तो आप फ्रेश वगैरह होने में आधा घंटा लग ही जाएगा। फिर 7 से लेकर 9 बजे तक 2 घंटे का एक स्टडी सेशन रखना, फर्स्ट स्टडी सेशन होगा, जिसमें आप फिजिक्स, केमिस्ट्री या फिर बायोलॉजी में से कुछ भी पढ़ सकते हो, वो आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना। मैं रिकमेंड करूंगा कि केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी दोनों पढ़ लो, बेहतर होगा, ठीक है। उसके बाद 9 बजे तक आप स्टडी कर लिए, फिर 9 से लेकर 9:30 तक एक ब्रेकफास्ट का आप सेशन रखोगे, बिकॉज मॉर्निंग में आपने ब्रेकफास्ट नहीं किया था। तो 9:30 से 10 बजे तक आप जो है क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे जो आपने मॉर्निंग में स्टडी किया, ठीक है। 30 मिनट्स का एक क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए रख लोगे, 20 क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे, बहुत है, क्वालिटी क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। फिर 10 से लेकर 12:45 तक, यानी कि 2 घंटा 45 मिनट का एक स्टडी सेशन होगा। ये स्टडी सेशन में आप दो चीज़ करोगे, पहले तो आप फिजिक्स पढ़ोगे, उसी से रिलेटेड थोड़ा बहुत क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे। फिर उसके बाद अगर आपका बैकलॉग लगा हुआ है पहले से, तो उन सब बैकलॉग को उसी वक्त स्टडी करने की कोशिश करोगे 1 घंटा 15 मिनट देके।
या फिर अगर आपको जो कोचिंग में पढ़ाया जाएगा आज उसको आप पहले से एडवांस स्टडी कर लोगे। एडवांस स्टडी से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है, तो ये ज़रूर करना। ओके, तो ये होगा आपका मॉर्निंग सेशन का TIMETABLE. फिर उसके बाद आपका दो बजे से लेकर आठ बजे तक कोचिंग होगा। मैं एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ पे कवर नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। फिर आठ से लेकर नौ बजे तक आप डिनर टाइम फिक्स कर लो, ये बेहतर होगा, तभी जो आप जल्दी नींद में पड़ोगे। ओके, फिर नौ से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक यानी कि ढाई घंटे का, दो घंटा तीस मिनट का एक स्टडी सेशन रखोगे। उस वक्त वही स्टडी करोगे जो आपको कोचिंग में पढ़ाया गया, उसी को रिविजन करोगे। फिर उसी टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे। फिफ्टी क्वेश्चन क्वालिटी वाला प्रैक्टिस कर लिए तो बहुत है। डेढ़ घंटा रिवीजन के लिए एक घंटा प्रैक्टिस के लिए दे दिए तो बहुत है, उससे ज़्यादा आपको जरूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपने कोचिंग में समझ लिया, रिवीजन में कितना ही टाइम लगेगा। फिर साढ़े ग्यारह से बारह पंद्रह तक फोर्टी फाइव मिनट का एक सेशन होगा, जिसमें आप जो है पहले का टॉपिक रिवीजन करोगे, यानी कि जो आपने कल पढ़ा था उसको जो है आप रिवीजन करोगे। रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये ज़रूर करना है। ओके, तो ये होगा आपका इवनिंग बैच वाले स्टूडेंट का TIMETABLE. उसके बाद मैं बात करता हूँ मॉर्निंग वाले स्टूडेंट का TIMETABLE. देखो यूजुअली आठ से लेकर दो बजे तक कोचिंग टाइम होता है ज़्यादातर स्टूडेंट का, तो आप साढ़े छः बजे अगर उठते हो तो आधे घंटे का ब्रेक होगा। फिर सात से लेकर आठ बजे तक एक स्टडी सेशन रखना या फिर फोर्टी फाइव मिनट का, जिसमें आप बायोलॉजी या फिर केमिस्ट्री पढ़ लोगे तो बेहतर है। फिर आठ से लेकर दो बजे तक आपका कोचिंग होगा। फिर कोचिंग से आके एक घंटा आप खाना पी के तीन बजे तक स्टडी के लिए रेडी हो जाओगे। फिर तीन से लेकर साढ़े पाँच तक यानी कि ढाई घंटे का एक स्टडी सेशन होगा, जिसमें आप सेम चीज़ अप्लाई करोगे, यानी कि आपको जो कोचिंग में पढ़ाया गया वही चीज़ आप पढ़ोगे, उसी को रिवीजन करोगे, फिर एक घंटे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे, यानी कि ढाई घंटे के अंदर वो चीज़ करना ज़रूरी है। फिर आधे घंटे का ब्रेक लोगे। फिर छः से लेकर आठ बजे तक दो घंटे का एक स्टडी सेशन होगा, जिसमें आप फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री दोनों मिला के पढ़ सकते हो। ओके, उसके बाद आठ से लेकर नौ बजे तक आपका डिनर हो जाना चाहिए। फिर नौ से लेकर साढ़े नौ तक आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे, नॉर्मली क्वेश्चंस, कोई भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो, वो आपके लिए सही रहेगा। फिर साढ़े नौ से ग्यारह बजे तक आप जो है बैकलॉग अगर है तो उसको स्टडी कर सकते हो, या फिर कल जो पढ़ाया जाएगा उसको पढ़ सकते हो, पहले से एडवांस स्टडी कर सकते हो। और मॉर्निंग में अगर कोई टॉपिक आपने थोड़ा कम पढ़ा था तो उसको आप इस वक्त पढ़ सकते हो, दस पंद्रह मिनट या फिर आधा घंटा देके। फिर ग्यारह से बारह पंद्रह तक जो है आपका एक घंटा पंद्रह मिनट का स्टडी सेशन होगा, जिसमें आप रिवीजन करोगे कल वाले टॉपिक को और साथ में थोड़ा बहुत क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर लोगे। तो इस तरह से आप इस TIMETABLE को follow कर सकते हो। इस TIMETABLE को जरूर follow करना, इसी के अकॉर्डिंग आप अपना TIMETABLE बना लोगे तो बेहतर होगा, ठीक है। तो बस मुझे आपको यही बतानी थी। इस TIMETABLE से अगर कोई प्रॉब्लम हुआ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो, मैं आपको डेफिनेटली हेल्प करूंगा। तो अगर आपने मेरा 90 days challenge एक्सेप्ट किया है ना या फिर नहीं देखा है तो वीडियो को जाके देख लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.